हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Rohini classes में। तो आज हम क्लास टेंथ की हिस्ट्री का युरोप में राष्ट्रवाद के उदय का जो है अगला पार्ट देखने जा रहे हैं, जिसमें हम जो है आज बात करेंगे राष्ट्रवाद और समाजवाद की, ठीक है। और हम जो है इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर को भी लगाएंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। तो आगे बढ़ने से पहले हम बात कर लेते हैं राष्ट्रवाद और साम्राज्यवाद के बारे में, ठीक है। तो राष्ट्रवाद क्या होता है? राष्ट्रवाद यानी कि नेशनलिज्म। देखिए, लोगों के जो है किसी समूह की उस आस्था का नाम है राष्ट्रवाद, जिसके तहत क्या होता है, वे खुद को साझा इतिहास, परंपरा, भाषा, जातीयता यानी कि जातिवाद और संस्कृत के आधार पे क्या मानते हैं, अपने आप को एकजुट मानते हैं। और यही सारे बंधन जो है ना, इन्हीं बंधनों के कारण जो है वे इस निष्कर्ष पे पहुंचते हैं कि उन्हें आत्मनिर्णय के आधार पर अपने संप्रभु राजनीतिक समुदाय यानी कि राष्ट्र की स्थापना करने का अधिकार है। हालांकि मैं अगर आपको बताऊं तो दुनिया में ऐसे कई राष्ट्र नहीं हैं, कोई भी कोई भी ऐसा राष्ट्र नहीं है जो इन कसौटियों पर पूरी तरीके से फिट बैठता हो। इसके बावजूद अगर विश्व के एटलस हम उठाकर देखें ना, तो धरती का एक एक इंच जो है जमीन राष्ट्रों की सीमाओं के बीच बटी हुई मिलेगी, ठीक है। ये जो है ना, ये एक आधुनिक संकल्पना है। इसका विकास मैं आपको बता दूं तो पुनर्जागरण के बाद यूरोप के राष्ट्र राज्यों में हुआ है, ठीक है। अगर मैं आपको राष्ट्रवाद के पिता की बात करूं तो राष्ट्रवाद के प्रतिपादक थे जॉन गॉटफ्रेड हर्डर, ठीक है, ध्यान रखेंगे जॉन गॉटफ्रेड हर्डर। इन्होंने जो है 18वीं सदी में पहली बार इस शब्द का प्रयोग करके जर्मन राष्ट्रवाद की नींव डाली, ये आपको ध्यान रखना है। अच्छा, अब थोड़ा सा बात कर लेते हैं आइए साम्राज्यवाद के बारे में। देखिए, साम्राज्यवाद होता क्या है इसके बारे में हम बात कर लेते हैं। साम्राज्यवाद एक दृष्टिकोण है, ठीक है, जिसके अनुसार क्या होता है कि कोई महत्वाकांक्षी राष्ट्र जो है अपनी शक्ति और गौरव को, गौरव को, सॉरी गौरव बोल दिया, गौरव को बढ़ाने के लिए अपने देश के प्राकृतिक और मानवीय, ठीक है, संसाधनों को, चाहे वो प्राकृतिक संसाधन हो या फिर कह लीजिए मानवीय संसाधन हो, इन पर अपना नियंत्रण स्थापित कर लेता है। यानी कि ये जो हस्तक्षेप है वो राजनीतिक, आर्थिक, सांस्कृतिक और अन्य किसी प्रकार का भी हो सकता है, प्रत्यक्ष भी हो सकता है, अप्रत्यक्ष भी हो सकता है, ठीक है। अगर मैं साम्राज्य के बात के बारे में बात करूं तो इसके अर्थ को समझना इतना आसान नहीं है, कई लोगों के अलग-अलग तर्क हैं, ठीक है, ये आपको समझना होगा। तो साम्राज्यवाद एक दृष्टिकोण है, जैसे कि मैंने बताया, जो क्या करता है, महत्वाकांक्षी राष्ट्र जो है अपनी शक्ति और गौरव को बढ़ाने के लिए प्राकृतिक और मानवीय जो है संसाधनों का नियंत्रण जो है स्थापित कर लेता है। आगे बढ़ते हैं।
तो देखिए 19वीं सदी के अंतिम चौथाई तक क्या हुआ, राष्ट्रवाद का वह आदर्शवादी, उदारवादी, जनतांत्रिक स्वभाव नहीं रहा जो सदी के प्रथम भाग में था। अब क्या हुआ, अब राष्ट्रवाद जो है सीमित लक्ष्यों वाला यानी कि संकीर्ण सिद्धांत बन, बन गया, नैरो सिद्धांत बन गया। और इस बीच के दौर में राष्ट्रवादी समूह जो थे ना, एक दूसरे के प्रति जो है अनुदार होते चले गए और लड़ने पे उतारू रहते थे, हमेशा लड़ने के लिए हमेशा रह-, तैयार रहते थे, ठीक है। और साथ ही प्रमुख यूरोपीय शक्तियों ने भी अपने साम्राज्यवादी उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए अधीन लोगों जो उनके अधीन थे, ठीक है, जो उनके फॉलोअर थे, उनकी राष्ट्रवादी आकांक्षाओं का इस्तेमाल किया। तो 1871 के बाद यूरोप में गंभीर राष्ट्रवादी तनाव का स्रोत का, का क्षेत्र कौन था? बाल्कन क्षेत्र था। अब इस क्षेत्र में भौगोलिक और जातीय भिन्नता थी, भौगोलिक विभिन्नता भी थी, जातीय विभिन्नता भी थी। अब इनमें से जो है आधुनिक रोमानिया, बुल्गारिया, अल्बेनिया, यूनान, Macedonia, Croatia, Bosnia, Herzegovina, Slovenia, Serbia, Montenegro, ये सब शामिल थे। तो क्षेत्र के निवासियों को आमतौर पर स्लाव, स्लाव नाम से पुकारा जाता था, ठीक है। तो बाल्कन क्षेत्र का एक बड़ा हिस्सा ऑटोमन साम्राज्य के नियंत्रण में था। तो बाल्कन क्षेत्र में ना रोमानी राष्ट्रवाद के विचारों के फैलने और ऑटोमन साम्राज्य के विघटन से स्थिति काफी विस्फोटक हो गई। 19वीं सदी में आपको बताऊं मैं तो ऑटोमन साम्राज्य ने ना आधुनिकीकरण और आंतरिक सुधारों के जरिए मजबूत बनना चाहा था, लेकिन क्या हुआ कि इनमें जो है इसे बहुत कम सफलता मिली। एक के बाद एक इसके अधीन यूरोपीय राष्ट्रीयताएं जो हैं उनके चंगुल से निकलकर स्वतंत्रता की घोषणा करने लगी, ठीक है। और बाल्कन लोगों ने ना आज़ादी या फिर कह लीजिए राजनीतिक अधिकारों के अपने दावों को राष्ट्रीयता की आधा आधार मान लिया। अब उन्होंने इतिहास का इस्तेमाल ये साबित करने के लिए किया ना कि वे कभी स्वतंत्र थे, किंतु तत्पश्चात विदेशी शक्तियों ने उन्हें, उन्हें जो है अधीन कर लिया, ठीक है। कहने का तात्पर्य ये है कि वे जो है कभी स्वतंत्र हुआ करते थे, लेकिन विदेशी शक्तियों ने उन्हें अपने अधीन कर लिया। यानी कि बाल्कन क्षेत्र के विद्रोही जो थे, राष्ट्रीय समूहों ने अपने संघर्षों को लंबे समय से खोई आज़ादी के वापस जो है पाने में प्रयासों के रूप में देखा। अब देखिए, जैसे जैसे विभिन्न स्लाव जो थे ना, राष्ट्रीय समूहों ने अपनी पहचान और स्वतंत्रता की परिभाषा जो है तय करने की कोशिश की, बाल्कन क्षेत्र गहरे टकराव के क्षेत्र बन गया, ठीक है। बाल्कन राज्य एक दूसरे से भारी ईर्ष्या करते थे और हर एक राज्य, हर एक राज्य अपने लिए ज़्यादा से ज़्यादा इलाका हथियाने की उम्मीद करता था, ठीक है, कि हम कितना ज़्यादा से ज़्यादा हथिया लें, ठीक है। और परिस्थितियाँ और अधिक जटिल अब इसलिए हो गई क्योंकि बाल्कन क्षेत्र में बड़ी शक्तियों के बीच प्रतिस्पर्धा होने लगी, बड़ी बड़ी शक्तियां जो है कंपटीशन करने लग गई। अब इस समय यूरोपीय शक्तियों के बीच व्यापार और उपनिवेशों के साथ जो है नौसैनिक और सैन्य ताकत के लिए गहरी प्रतिस्पर्धा थी। अब जिस तरह बाल्कन समस्या आगे बढ़ी उसमें ये प्रतिस्पर्धाएं जो है ना वो खुलकर सामने आ गई, ठीक है। तो रूस, जर्मनी, इंग्लैंड, ऑटो हंगरी की हर ताकत, हर एक ताकत जो है बाल्कन पर अन्य शक्तियों की पकड़ को कमजोर करके क्षेत्र में अपने प्रभाव को बढ़ाना चाहती थी। और इससे क्या हुआ, इससे इस इलाके में कई युद्ध हुए और अंततः क्या हुआ, प्रथम विश्व युद्ध। तो क्या हुआ, साम्राज्यवाद से जुड़कर राष्ट्रवाद जो था ना 1914 में, 1914 में प्रथम विश्व युद्ध की शुरुआत हुई थी, ठीक है। तो 1914 में यूरोप को महाविपदा की ओर ले गया। लेकिन इसी बीच जो है विश्व के अनेक देशों ने, जिनका 19वीं सदी में यूरोपीय शक्तियों ने औपनिवेशीकरण किया ना, साम्राज्यवादी प्रभुत्व का विरोध करने लगे। हर तरफ आप ये देख लीजिए जो साम्राज्य विरोधी आंदोलन विकसित हुए ना, इस अर्थ में राष्ट्रवादी थे कि वे सभी स्वतंत्र राष्ट्र जो थे राज्य का निर्माण करने के लिए संघर्ष कर रहे थे और वे सभी जो थे एक सामूहिक राष्ट्रीय एकता की भावना से प्रेरित थे, जो कि साम्राज्यवाद विरोध की प्रक्रिया में उभरी। तो राष्ट्रवाद के यूरोपीय विचार जो थे कहीं और नहीं दोहराए गए। क्यों? क्योंकि हर जगह लोगों ने अपनी तरह का विशिष्ट राष्ट्रवाद विकसित किया। मगर यह विचार जो था कि समाजों को राष्ट्र राज्यों में गठित किया जाना चाहिए, अब स्वाभाविक और सार्वभौम मान लिया गया, ठीक है, सर्वे सर्वा मान लिया गया। तो आइए अब बात कर लेते हैं क्वेश्चन आंसर की। निम्नलिखित पर टिप्पणी लिखें। तो हम बात करेंगे ज्यूसेपे मैत्सिनी। ये कौन थे? ये जो थे इटली के क्रांतिकारी थे। इनका जन्म 1807 में हुआ था। कहाँ? जेनेवा में, ठीक है। और वह जो है कार्बोनारी के गुप्त संगठन का सदस्य बन गया। 24 वर्ष की अवस्था में मैं आपको बताऊं तो 24 वर्ष की अवस्था में ना लिगुरिया में क्रांति करने के लिए जो है उन्हें देश से बहिष्कृत कर दिया गया, यानी कि बाहर निकाल दिया गया। अब इसके पश्चात जो है इन्होंने ना दो और भूमिगत संगठनों की स्थापना की। पहला था मार्सेई में यंग इटली और दूसरा बनाया इन्होंने बर्न में यंग यूरोप, जिसके सदस्य थे पोलैंड, फ्रांस, इटली, जर्मन, ठीक है। तो मेसिनी का विश्वास ये था ना कि ईश्वर की मर्जी के अनुसार राष्ट्र ही मनुष्य की प्राकृतिक इकाई थी, यानी कि इटली का एकीकरण ही इटली की मुक्ति का आधार हो सकता है। और उसने जो है राजतंत्र का घोर विरोध किया। अब उसके मॉडल पर जर्मनी, पोलैंड, फ्रांस, स्विट्जरलैंड भी गुप्त संगठन बने। अब इसी कारण क्या हुआ ना कि मैटरनिख ने उसके विषय में ये कहा कि हमारी सामाजिक व्यवस्था का सबसे खतरनाक दुश्मन है, ठीक है। आगे बात करते हैं, बात करते हैं अब हम काउंट कैमिलो दे कावूर। ये कौन थे भाई?
ये थे इटली के मंत्री प्रमुख प्रमुख मंत्री, ठीक है, जिसने जो है इटली के प्रदेश को एकीकृत करने वाले आंदोलन का नेतृत्व किया। वैचारिक तौर पर ना तो वे क्रांतिकारी था, ना ही जनतंत्र में विश्वास रखने वाला। तो इटालवी अभिजात वर्ग के तमाम अमीर और शिक्षित सदस्यों की तरह ना वह इटली भाषा से कहीं बेहतर क्या बोलता था, फ्रेंच बोलता था। तो इटली के सम, जो सम्राट थे विक्टर एमेनुअल ने उसे अठारह सौ बावन में, ध्यान रखेंगे अठारह सौ बावन में सार्डिनिया पीडमोंट का प्रधानमंत्री बना। अब उसने यहाँ पर क्या किया, आर्थिक, शैक्षिक, कृषि जो है के विकास के लिए कार्य किया और सेना में सुधार किया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, बात करेंगे यूनानी स्वतंत्रता युद्ध। ये क्या हुआ, ये कब हुआ? तो यूनानी स्वतंत्रता युद्ध ने पूरे यूरोप के शिक्षित, जो शिक्षित वर्ग था, शिक्षित अभिजात वर्ग था, राष्ट्रीय भावनाओं का संचार किया, राष्ट्रीय भावनाओं से उन्हें ओतप्रोत किया। तो पंद्रहवीं सदी से यूनान ऑटोमन साम्राज्य का हिस्सा था। तो यूरोप में क्रांतिकारी राष्ट्रवाद की प्रगति से ना यूनानियों को आज़ादी के लिए संघर्ष 1821 में आरंभ हो गया और यूनान में राष्ट्रवादियों के जो है, जो राष्ट्रवादी निर्वासन में रह रहे थे, यूनानियों के साथ पश्चिमी जो है समर्थन में मिल गए। अंग्रेज कवि लॉर्ड बायरन ने जो है धन एकत्रित किया और बाद में युद्ध लड़ने भी गए, जहां पर क्या हुआ, 1824 में बुखार से उनकी मृत्यु हो गई। यानी कि कहने का मतलब ये है कि 1832 में एंड में जो है कुस्तुनतुनिया की संधि ने यूनान को एक स्वतंत्र राष्ट्र की मान्यता दी। आगे बात करते हैं फ्रैंकफर्ट संसद। देखिए जर्मनी इलाकों में क्या था ना, बड़ी संख्या में राजनीतिक संगठनों ने फ्रैंकफर्ट शहर में, ध्यान रखेंगे फ्रैंकफर्ट शहर में मिलकर एक सर्व जर्मन नेशनल असेंबली के पक्ष में मतदान किया। याद करेंगे 18 मई, ठीक है, 18 मई 1848 को 831 निर्वा जो है निर्वाचित प्रतिनिधियों ने एक जो है सदे जदे जुलूस में फ्रैंकफर्ट संसद में अपना स्थान ग्रहण किया। यानी कि ये जो संसद थी ना, ये सेंट पॉल चर्च में आयोजित की गई। उन्होंने एक जर्मन राष्ट्र के रूप में जो है संविधान का प्रारूप तैयार किया और इस राष्ट्र की अध्यक्षता जो थी एक ऐसे राजा को सौंपी जिसे संसद के अधीन रहना था। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं, अगला है राष्ट्रवादी संघर्षों में महिलाओं की भूमिका। क्या महिलाओं की भूमिका रही? देखिए महिलाओं ने इसमें जो है ना सक्रिय रूप से भाग लिया। महिलाओं ने अपने राजनीतिक संगठन स्थापित किए, अखबार शुरू किए, राजनीतिक बैठकों और प्रदर्शनों में भाग लिए। अब इसके बावजूद आप ये देख लीजिए कि उन्हें असेंबली के चुनाव के दौरान मताधिकार से वंचित रखा गया। इतनी ज़्यादा एक्टिविटी के बावजूद आप ये देखिए, ठीक है। और जब क्या हुआ ना कि जब सेंट पॉल चर्च में फ्रैंकफर्ट संसद में सभा आयोजित की गई ना, तब महिलाओं को केवल प्रेक्षकों की हैसियत से दर्शक दीघा में खड़े होना दिया गया। ये चीज़ हो रही थी। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, फ्रांसीसी लोगों के बीच सामूहिक पहचान का भाव पैदा करने के लिए फ्रांसीसी क्रांतिकारी ने क्या कदम उठाए? देखिए, ऐसे अनेकों कदम उठाए। अगर मैं सबसे पहले कदम की बात करूँ तो पितृभूमि और नागरिक जैसे विचारों ने एक संयुक्त समुदाय के विचार पर बल दिया, जिसे एक संविधान के अंतर्गत क्या हुआ, समान मताधिकार प्राप्त थे। दूसरा, एक नया फ्रांसीसी झंडा चुना गया जिसे पहले के राष्ट्रध्वज की जगह ले ली जिसने, ठीक है। तीसरा, स्टेट जनरल का चुनाव जो है सक्रिय नागरिकों के समूह जो है द्वारा किया जाने लगा और उसका नाम बदलकर क्या रख दिया गया, नेशनल असेंबली, ठीक है। नई स्तुतियाँ रची गई, शपथें ली गई, ठीक है, शपथें ली गई, ओथ जिसे कहते हैं, और जो है शहीदों का गुणगान हुआ और ये सब जो है राष्ट्र के नाम पर हुआ, ठीक है। एक केंद्रीय प्रशासनिक व्यवस्था लागू की गई जिसने अपने भूभाग में रहने वाले सभी नागरिकों के लिए समान कानून बनाए। आंतरिक आयात निर्यात शुल्क समाप्त कर दिए गए, भार और नापने की एक समान व्यवस्था लागू की गई, ठीक है। क्षेत्रीय बोलियों को क्या किया गया, हतोत्साहित किया गया और पेरिस में जो है फ्रेंच जैसी बोली लिखी जाती थी और वही जो है राष्ट्रभाषा बन गई। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, मारियान और जर्मेनिया कौन थे और जिस तरह उन्हें चित्रित किया गया उसका क्या महत्व था। देखिए, सबसे पहले अगर मैं आपको बताऊं मारियान के बारे में तो ये जो है एक लोकप्रिय ईसाई नाम है। क्या है? एक लोकप्रिय ईसाई नाम, यानी कि फ्रांस ने अपने स्वतंत्रता के नारी प्रतीक को यही नाम दिया है, ठीक है। उनके स्वतंत्रता प्रतीक में जो नारी बनी हुई है वो नारी प्रतीक है, इसी जिसे मारियान कहा जाता है। और ये जो है छवि ना जन राष्ट्र के विचार का प्रतीक थी। अब इसके चिन्ह जो थे ना, स्वतंत्रता और गणतंत्र के प्रतीक लाल टोपी, तिरंगा और कलगी थे, ठीक है। तो मारियान की प्रति जो प्रतिमाएं हैं वो सार्वजनिक चौराहों, अन्य महत्वपूर्ण स्थानों पर लगाई गई ताकि क्या हो, जनता को राष्ट्रीय एकता के राष्ट्रीय प्रतीक की याद आती रहे और वह जो है उससे अपनी तालमेल स्थापित कर सके। जर्मेनिया की अगर मैं बात करूं तो ये क्या है, ये जो है जर्मन राष्ट्र की नारी का रूपक है, यानी कि जो है वह जो है बलूत वृक्ष के पत्तों को मुकुट पहनती हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि जर्मनी में बलूत जो है वीरता का प्रतीक है। उसने हाथ में जो तलवार पकड़ी हुई थी उस पर यह लिखा हुआ था कि जर्मन तलवार जर्मन राइन की रक्षा है करती है, ठीक है। क्या करती है? जर्मन तलवार जो है वो जर्मन राइन की रक्षा करती है। और इस प्रकार जर्मेनिया जर्मनी में स्वतंत्रता, न्याय और गणतंत्र की प्रतीक बनकर उभरी एक नारी छवि है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, जर्मन एकीकरण की प्रक्रिया का संक्षेप में पता लगाएं। इसके बेसिकली बहुत सारे चरण हैं। पहले चरण की अगर मैं बात करूं तो जर्मनी जो है एकीकरण की मांग के दौरान संविधान यानी कि प्रेस की स्वतंत्रता और संगठन बनाने की आज़ादी जैसे सिद्धांतों का विकास हुआ। दूसरा, संसदीय व्यवस्था स्थापित करने की पृष्ठभूमि तैयार की जाने लगी। तीसरा, जर्मन लोग जो थे, जर्मन लोगों में 1848 ईस्वी से ही ना राष्ट्रीय भावना जागृत हो गई थी और इससे क्या हुआ, इसमें जो है मध्यम वर्ग का योगदान जो था वो अधिक था। इस प्रक्रिया में प्रशा ने जो है ऑस्ट्रिया, डेनमार्क और फ्रांस से भी युद्ध किए और सफलता भी प्राप्त की। इसी प्रक्रिया के तहत जो है जनक प्रशा के प्रधानमंत्री ऑटो वॉन बिस्मार्क थे और उन्होंने जो है प्रशा की सेना और नौकरशाही की मदद की। इस प्रकार क्या हुआ, जर्मन राष्ट्र का एकीकरण हुआ और इस प्रक्रिया में क्या हुआ, प्रशा राज्य एक प्रमुख शक्ति का केंद्र बन गया। अगला क्वेश्चन है, अपने शासन वाले क्षेत्र में शासन व्यवस्था को ज़्यादा कुशल बनाने के लिए नेपोलियन ने क्या बदलाव किए? भाई बहुत अच्छा क्वेश्चन है, दमदार क्वेश्चन है। देखिए नेपोलियन के नियंत्रण में ना जो क्षेत्र आया वहाँ जो है उस उन्होंने सुधारों की शुरुआत की। उसके द्वारा किए गए सुधार में अगर आपको बताऊं तो सबसे पहला सुधार अगर मैं बताऊं तो प्राचीन सामाजिक, राजनैतिक, धार्मिक व्यवस्था को उसने नष्ट कर दिया गया, नष्ट कर दिया उसने, ठीक है। दूसरी चीज़, सामाजिक समानता स्थापित करने के लिए उसने जो है ना निम्न और उच्च वर्ग के भेदभाव को ख़त्म किया, ठीक है। और 1804 की अगर मैं बात करूँ तो नेपोलियन संहिता ने जन्म पर आधारित विशेषाधिकार समाप्त कर दिए थे और उसने जो है कानून के समक्ष समानता और संपत्ति के अधिकार को सुरक्षित बनाया। उसने जो है समान कर प्रणाली लागू की, ठीक है, और जो है प्रतिष्ठा मंडल की स्थापना की। डच गणतंत्र, स्विट्जरलैंड, इटली, जर्मनी में नेपोलियन के प्रशासनिक विभाजनों को सरल बनाया, सामंती व्यवस्था खत्म किया, शहरों में कारीगरों के श्रेणी संघों का नियंत्रण को हटा दिया, आर्थिक सुधार करने के उद्देश्य से बैंक ऑफ फ्रांस की स्थापना की, ठीक है। ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। आइए थोड़ा सा इस पे भी चर्चा कर लेते हैं। उदारवादियों की 1848 की क्रांति का क्या अर्थ लगाया जाता है? उदारवादियों ने किन राजनीतिक, सामाजिक और आर्थिक विचारों को बढ़ावा दिया? देखिए उदारवादियों की 1848 की क्रांति जो थी ना, वास्तव में तब हुई जब क्या हुआ, जब कई यूरोपीय देश में बेरोजगारी, भूखमरी, गरीबी का वातावरण था। यानी कि इस क्रांति को लाने में ना मध्यम वर्ग का बहुत बड़ा योगदान था और जिस कारण सभी देश के जो है कई व्यापक परिवर्तन हुए, ठीक है। राजनैतिक, सामाजिक, आर्थिक परिवर्तन जो है इस प्रकार है। देखिए पहला अगर मैं राजनैतिक परिवर्तन की बात करूँ तो राजतंत्र के अंत करके गणतंत्र की स्थापना हुई। सार्वजनिक मताधिकार के आधार पर वोटिंग होने लग गई, महिलाओं को राजनैतिक अधिकार दिए जाने लगे। सामाजिक परिवर्तन क्या हुआ, सामाजिक क्षेत्र में महिलाओं को पुरुषों के समान समान दर्जा दिया गया और कुलीन वर्ग की अपेक्षा ना मध्यम वर्ग के सभी क्षेत्रों में महिलाओं की भागीदारी बढ़ी। और अगर आर्थिक क्षेत्र में मैं परिवर्तन की बात करूँ तो मजदूरों और कारीगरों ने भी अपनी मांगों के लिए प्रदर्शन और आंदोलन का मार्ग अपनाया। जो भूदासता और जो बधुआ मजदूरी था ना, उसको, उसका अंत किया गया। बाजारों की मुक्ति, चीज़ों और पूंजी की स्वतंत्र आदान प्रदान की मांग ने जो है जोर पकड़ा, ताकि क्या हो, व्यापारिक उन्नति का मार्ग जो है प्रशस्त हो सके। अगला क्वेश्चन है, यूरोप में राष्ट्रवाद के विकास में संस्कृति के योगदान को दर्शाने के लिए तीन उदाहरण दे। सबसे पहला उदाहरण मैं दूंगी फ्रेडरिक सरयू का। यूटोपिया में जो है 1848 ईस्वी में फ्रांस के फ्रेडरिक सरयू ने चार चित्रों की श्रृंखला बनाई, जो कि मैं आपको बता चुकी हूँ। ठीक है, उसने जो है कल्पना पर आधारित आदर्श राज्य यानी कि समाज यूटोपिया को दर्शाया। इन चित्रों में सभी स्त्री, पुरुष और बच्चों को स्वतंत्र की जो है स्वतंत्रता की प्रतिमा में वंदना करते हुए दिखाया गया, यानी कि जिनके हाथों में मशाल और मानव अधिकारों का घोषणा पत्र था। दूसरा, कार्ल क्रेस्पर फिट्स की स्वतंत्रता का जो है वृक्ष का रोपण। तीसरा, यूजीज देवकोला, इसमें जो है द मैसेकर एट क्रियास, इनका जो है चित्रण किया गया। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, किन्हीं दो देश पर ध्यान केंद्रित करते हुए बताएं कि 19वीं सदी में राष्ट्र किस प्रकार विकसित हुए। तो सबसे पहला मैं आपको बताऊंगी बेल्जियम का। बेल्जियम में क्या हुआ कि वियना कांग्रेस द्वारा बेल्जियम को हॉलैंड के साथ मिला दिया गया, लेकिन दोनों देशों में ना ईसाई धर्म के कट्टर विरोधी थे, मतानुयायी रहते थे। ठीक है, जहाँ पर क्या हुआ, बेल्जियम में कैथोलिक थे और हॉलैंड में कौन थे, प्रोटेस्टेंट। तो हॉलैंड के शासक भी जो है हॉलैंड वासियों को बेल्जियम वासियों से जो है श्रेष्ठ मानता था। हम क्लास नौ में बहुत अच्छी तरीके से पढ़ चुके हैं इसको। यानी कि कहने का मतलब ये है, इस श्रेष्ठता को बनाए रखने के लिए ना उसने सभी स्कूलों में प्रोटेस्टेंट धर्म की शिक्षा देने की राजाज्ञा जारी कर दी। अब इसका जो है बेल्जियम वासियों ने कड़ा विरोध किया। इसमें जो है इंग्लैंड ने भी उसका साथ दिया, जिस कारण हॉलैंड को ना बेल्जियम को 1830 में स्वतंत्र करना पड़ा और बाद में यही यहीं पर जो है यहीं पर इंग्लैंड जैसी संवैधानिक व्यवस्था कायम हुई। दूसरा उदाहरण मैं दूंगी पोलैंड का। वियना संधि के द्वारा ही जो है पोलैंड को दो भागों में बांटा गया और इसका बड़ा भाग जो है रूस को इनाम के तौर पर दे दिया गया। लेकिन जब वहाँ के लोगों में ना राष्ट्रीय भावना का विकास हुआ तो 1848 में पोलैंड में वार्सा की क्रांति आरंभ हुई। अब इसे जो है रूसी सेनाओं ने कठोरता से दबा दिया, लेकिन राष्ट्रवादियों ने हार नहीं मानी, दोबारा विद्रोह किया और उन्हें जो है सफलता भी मिली। अगला क्वेश्चन है, ब्रिटेन में राष्ट्रवाद का इतिहास शेष यूरोप की तुलना में किस प्रकार भिन्न था? बहुत सारे ऐसे इसके कारण हैं। पहला कारण यही देख लीजिए, 18वीं शताब्दी में जो है पूर्व ब्रिटानी एक राष्ट्र नहीं था, जबकि ब्रिटानी द्वीप समूह में अंग्रेज, वेल्श, स्कॉट, आयरिश ये सब पहचान वाले जातीय समूह रहते थे।
अब इनमें जो है आंग्ल राष्ट्र ने अपनी धन दौलत, अहमियत और सत्ता के बल पर अन्य द्वीप समूहों के जो है राष्ट्रों पर अपना प्रभाव स्थापित करना प्रारंभ कर दिया। ठीक है, इंग्लैंड और स्कॉटलैंड के बीच एक्ट ऑफ यूनियन 1707 ईस्वी में हुआ। ठीक है, और इसमें इसके द्वारा जो है United Kingdom of Great Britain का गठन किया गया। अब इसी के माध्यम से स्कॉटलैंड पर जो है इंग्लैंड का प्रभुत्व स्थापित हो गया। तो ये सब चीज़ें। अगला क्वेश्चन है, बाल्कन प्रदेशों में राष्ट्रवादी तनाव क्यों पनपा? इसके बहुत सारे कारण हैं। सबसे पहला कारण है कि इस क्षेत्र में अपनी भौगोलिक और जातीय भिन्नता थी। दूसरा कारण, तुर्कों और इन ईसाई प्रजातियों के बीच मतभेद। तीस, तीसरा कारण, जब स्लाव राष्ट्रीय समूहों की स्वतंत्रता और राष्ट्रवाद का विकास हुआ तो तनाव की स्थिति और भयंकर हो गई और इसी कारण ना इन राज्यों में जो है आपसी प्रतिस्पर्धा और हथियारों की होड़ मच गई और और स्थिति गंभीर होती गई। ठीक है, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। I think ये आखिरी क्वेश्चन है, तो मैं यहीं समाप्त करती हूँ इस वीडियो को। कैसा लगा मेरा ये वीडियो ज़रूर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएगा। इस चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो ज़रूर कर ले, क्योंकि मैं ऐसे ही आपके लिए इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग वीडियोस लाती रहूँगी। आपके जो भी डाउट्स हैं वो उसके लिए आपके लिए कमेंट बॉक्स खुला हुआ है, आप अपने डाउट्स जो है बेफिक्र होकर पूछिए, वो डाउट्स का समाधान होगा। तो गाइस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर दिया करिए। Thank you very much.